मिदाहिक जी नंगला साहसिम है उनकी प्रुव छिखायत है कोरी काम है वह आप से मिलना चाहते है फिरम भार चलेंगे ठीक है मिल लेते हैं कि ओब दाइक जी नमस्ते удив, बैठी और आयाशेम्पए बैठी कैसे आना हुआ चिए क्या समस्य बताई में बिधाइक जी हमारी समस्या है कि हमें आवासी नाppt डोउके हम और ऑर हमारी मकान निबर से खिलाब आप हमारी इतनी मदद कर देओ जो हमें आवास मिल जाए हमें तो परहसान है कि जेती बारिज बहिरार होती हमारे घर होती हीगी छप्पर है वो सब चुई जात बहुत परहसान है विधायक जी आप हमारी मदद कर देओ हाशिम बाईया मदद तो आपकी पूरी होगी आपने इतना सोचा भी नहीं होगा हम आपकी इतनी मदद करेंगे अले उश्मान तो मैंसा करो वीडियो और सिग्रेटरी को फोन करो और केना दो गंटे में नगला पहुंचे और हाशिम बाईया आप चलिए मैं आ रहा हूं ठीक हलो वीडियो साथ मैं बिधायक जी कहा पेवार हां आप और सिग्रेटरी दुनों लोग नगला पहुचे है दो गंटे और पहुंचना एं बिधायक जी मिदो घंटेने रहे हैं और थेक है, आप पहुंचे दो गंटे में हम आ रहे हैं विधायक जी मैंने बोल दिया हम चलते हैं ठीक है ऐसा गरो नगला वालों को फोन कर दो कहना विधायक जी दो गंटे में पहुंच रहे हैं और तब तक तुम लोग गाड़ी निकलवाओ, हम दो मिनट में आते हैं अरे वीडियो साथ, बहुत देर हो गई, अभी तक विदायक जी आये नहीं, हाँ हो तो देर गई है हासिन भाई या विदायक जी आ गए है, अच्छा विदायक जी आ गए है, ठीक है अधायक जी नवस्ते है, नवस्ते नवस्ते है अरे अज़ा इतना, जी सर्थ यह बताओ यह वाला मकान किसका है, यह रालवाई अरे अज़ा यह बताओ यह बगल वाला मकान किसका है, यह बिर्जेजवाई गाए अच्छा यह बताओ, आप इनको जानते हैं, इनका इस घर के अलावा कहीं और भी मकान है कोई पक्का अच्छा यह बताओ, जब इनका यह कच्चा मकान है, तो आपने किस आधार पर यह रिपोर्ट लगाई है कि यह मकान पक्का है जब यह साफ साफ दिख रहा है, यह कच्चा मकान है, तो आपने इसमें यह रिपोर्ट क्यों लगाई है कि आप आतर है इसका जवाब दीजिए, कि आपको दिखाई नहीं देता है, यह कच्चा मकान है साब आभी यह कुछ दिन से रहने लगे यहाँ चलो यह भी देख लेते हैं, अगर जल्दी रहे होंगे तो ना तो ग्रस्ती होगी ना कुछ, चलो पता लगाते हैं, क्या है, आईए वीडियो साब, इदर आईए ऐसा है, ग्रस्ती का सारा सामान है, और यह गरीब पात्र नहीं है किस आधार पर आपके सिगरेटरी ने इनको अपात्र लिखा है, क्या ऐसे ही काम होगा जब यह साफ साफ दिख रहा है, यह कच्चा मकान है, तो इसमें किस आधार पर इसे अपात्र कर दिया गया है अगर ये भी पात्र नहीं है तो पात्र है कौन इसका जबाब दीजी आप साहब इनके पिता जी का मकान पक्का है पिता जी पक्के मकान में रह रहे हैं उससे क्या मतलब ये अपने परिवार के साथ इस कच्छे घर में रह रहे हैं तो ये पात्र कैसे हुए क्या आपको यह नहीं पता है कि प्रधान मंत्री आवास योजना के अंतरगत कौन पात्र है कौन अपात्र है सुनिए जो भी अपने परिवार के साथ कच्छे मकान में रहता है वो पात्र है वीडियो साब ये बताईए जब ये कच्छा मकान दिखाई दे रहा है उसके बाद भी इनको अपात्र कर दिया गया है इसका मतलब समझते हैं आप इसका सीधा मतलब यह है कि आप बहुत इक सत्यापन नहीं करते सिर्फ कागजों पर काम करते हैं रहा सिक्रेटरी साब आपने दुसरे के कहने पर रिपोर्ट लगाई है और एक और सिकाइट मिली है आपकी जिसका पक्का आवास है आपने उनको भी आवास दे रखे हैं जाज कराऊं मैं इसकी जाज कराऊं अगर मैंने जाज करा दी और लिस्ट में ये दिखाई दे गया पक्के मकान आप उन्हें आवास बाट रहे हैं नहीं बिदाएग जी ऐसी बात नहीं है जाज कराऊं मैं किया मुझे नहीं देखता वह सुनिए ये जो पात्र है जो पात्र है आपको नहीं देंगे कोई बड़ा आदमी है उसने के दिया कि भाई मुझे दे दो ये मेरा आपको नहीं दिखता है गरीब है अगर आइंदास यह गलती हुई तो पूरे ब्लाक को मैं बाहर खड़ा करके सबक सिखा दूँआ ध्यार रखिए गाव सुनिए वीडियो साब पूरे गाउं की जाच कराई है ठीक है जो पात्र है जो गरीब है उसे आवास दिलवाई है पर हां आगे से ऐसा कोई भी काम नहीं करें जिससे हमारे गरीबों को किसी को भी कोई परेशानी हो और यह इसी गाउं में नहीं मुझे किसी भी गाउं से होगी अब आप निश्चिंत रहे हैं अब आपको अपना आवास मिल जाएगा ठीक है बिलकुल परेशान होने की जरूत नहीं है जब तक मैं हूं आप लोगों को कोई तकलीफ नहीं होगी ठीक है जली जली धन्यवाद दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बत